वालेवोद दिस वीक वालेवोद आज के अपिसोड में हम बात करने वाले हैं सल्मान खान अयूश शर्मा की मराथी फिल्म मुल्शी पैटर्न के ऑफिशल अडप्टिशन के बारे में आज से पात दिन पहले ही मैंने आपको एक अपिसोड बना के बताया था जहां पे मैंने बात क्लियर की थी किस तरह से प्रवीन तार्डे जो इस फिल्म के मलाथी वर्जन से असोसियेटेड थे उन्हों ने यह बात पहली बार बाहर मीडिया में बताई थी कि यह फिल्म पांच लैंगोजिज में आने वाली हैं यह फिल्म एक पैन इंडिया फिल्म होगी यह फिल स्टाइम एनी हिंदी फिल्म रिलीजिंग इन ओडिया होगी यह बात मैं आपको पात दिन पहले बता दी थी एंड यह बात भी क्लियर की थी कि सलमान खान ड़स नॉट हाव अप्यामियो अप्यरंस इन फिल्म वह फिल्म में सलमान खान का रोल रहेगा वह अल्मोस्ट एकुल रहेगा गाइज और यह विल गुट अमांट ऑफ देस फिल्म सलमान खान जो अपनी स्ट्रीक है याने के सारी की सारी की सारी चीजों की प्लैनिंग जो है वो गाइज यह लॉक्डाउन के द्वारान हुई थी और मैं आपको यह भी बता था किस तरह से अभी राज मीना वा सारे में बात करना और सोचना और अच्छा रहता है फाइनली यह दो ऑफिशल टाइटल ऑफ सलमान खान नेक्स फिल्म एंड इस गंज ऑफ नौर्थ मेरा वाई दमदार टाइटल बहुत सालों के बाद एक दमदार टाइटल आया है जैसे टाइगर जिन्दा है वैसे गंज ऑफ नौर्थ टाइटल दमदार है स्क्रिप्प बहुत जबर्दस तरीके से दमदार तरीके से लिखी गई है और यह फिल्म जितना आप लोग कम एक्साइड़ इस फिल्म के लिए मुझे पता है बहुत जादे सेक्शन ऑफ दे ओडियंस है जो अईशर्मा को लेकर इस फि कीज भी कर सकता है और इस फिल्म के लिए उन्होंने जो प्रिपरेशन की है इस आट फ द वर्ल्ड अन जब साथ में सल्मान खान हो आज पूलीज इंस्पेक्टर सरदार्जी पूलीज इंस्पेक्टर विथ हर्यानवी यूना एक्सेंट इन फूल फिल्म जिस गॉन वी क्र पूरा फ्लेवर हर्यान भी होगा यह फिल्म नॉट इंडिया में शूट की जाएगी एपर लास्ट वीक में शूटिंग होने वाले थी लेकिन लॉक्टाव ने कारण वर्ष इस फिल्म को पस्पोन कर दिया गया है पहली फिन नुब सल्मान खान लॉक्टावन के बाद इस दिन आए टिल ऐस ते टीकोल माम